नमस्कार दोस्तों, दरभंगा रॉक्स में आपका स्वागत है। दरभंगा में पूरी सरकार आई थी, नीतीश कुमार आए थे और तमाम तरह की बातें हुई, लेकिन असली चर्चा इनकी होनी चाहिए थी प्रत्यय अमृत। ये प्रधान सचिव हैं स्वास्थ्य विभाग बिहार और ये इनकी नाकामी की वजह से दरभंगा में जो कई परियोजनाएं हैं, एक खास तौर से सुपर स्पेशलिटी अस्पताल, उनकी जब चर्चा हुई कि आखिर वो कब बनकर तैयार होगा, 2016, 17, 18 से सुनते आ रहे हैं हम कि अब बनेगा, अब बनेगा, लेकिन आज 2023 में भी सुन रहे हैं कि अभी बनेगा। और किस तरह से ये मुख्यमंत्री को समझाते हैं और मुख्यमंत्री समझ भी जाते हैं, ये सुपर स्पेशलिटी अस्पताल पर भी सवाल हुआ था। यहाँ पर पत्रकार ने मुख्यमंत्री से सवाल किया तो वहाँ पर बगली झांकते हुए नजर आए प्रत्यय अमृत। सुनिए, जब सवाल हुआ नीतीश कुमार से तो उन्होंने क्या जवाब दिया।
वजह से सुपर स्पेशलिटी रुका हुआ है, अभी तक उसका उद्घाटन नहीं हुआ है, तीन साल से तैयार है सर।
नहीं वो ठीक है,
वो चेक करा लेंगे।
नहीं नहीं तैयार है, बन के तैयार है सर।
क्या चीज? कौन?
सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल भी बन के तैयार है सर, ये तैयार है,
वो तो तैयार हो ही जाएगा, हो ही जाएगा।
चलिए हो गया, हो गया, चलिए हो गया।
सर एम्स कहाँ बनाएँगे सर?
आप
तो सुना आपने, पहले नीतीश कुमार ने समझा कि सवाल क्या है, फिर उन्होंने प्रत्यय अमृत से कहा क्या मामला है, तो प्रत्यय अमृत ने कहा सुपर स्पेशलिटी अस्पताल बनकर तैयार है सर। तो इन्होंने कहा मुख्यमंत्री ने कि हाँ हाँ तैयार है, तैयार है, हो जाएगा, हो जाएगा, हो ये जाएगा। सुनिए एक बार फिर।
सब तरह से।
राज्य सरकार की वजह से सुपर स्पेशलिटी रुका हुआ है, अभी तक उसका उद्घाटन नहीं हुआ है, तीन साल से तैयार है सर।
नहीं वो ठीक है,
वो चेक करा लेंगे।
नहीं नहीं तैयार है, बन के तैयार है सर।
क्या चीज? कौन?
सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल भी बन के तैयार है सर, ये तैयार है।
वो तो तैयार हो ही जाएगा, हो ही जाएगा।
चलिए हो गया, हो गया, चलिए हो गया।
सर एम्स कहाँ बनाएँगे सर?
आप।
तो सुना आपने, कह रहे हैं कि हो ये जाएगा, हो जाएगा, तैयार है सर। और तैयार क्या है, ये स्थिति बतला रही है कि 2016 से ये सुन रहे हैं कि तैयार है, तैयार है। कई डेडलाइन मिस हो गई, कभी यहाँ पर ये समस्या, कभी डॉक्टर की व्यवस्था नहीं, कभी यहाँ पर जो है वो इक्विपमेंट्स नहीं है, कभी भवन तैयार नहीं है। अभी तक आपको बता दें बिल्डिंग हैंडओवर नहीं हुई है डीएमसीएच को, जबकि इसमें स्पेशलिटी ब्लॉक बनेगा तो कहीं भी पटना, दिल्ली यहाँ के लोगों को नहीं जाना पड़ेगा। और जो, जो मेजर बीमारियां हैं, जैसे न्यूरो से, दिमाग से संबंधित हो, दिल से संबंधित हो, किडनी से संबंधित हो, जो मेजर बीमारियां हैं या महीन तरह के इलाज हैं, वो यहाँ पर हो सकेगा। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी, लेकिन वो अब तक नहीं हुई। सांसद का कहना है कि अस्पताल में पानी और पार्किंग की व्यवस्था नहीं हुई, इस वजह से जो है यहाँ पर ये सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक तैयार नहीं हुआ। और कुछ लोगों का ये कहना है कि यहाँ पर बिल्डिंग के समझ तैयार नहीं है, तो रंगाई पुताई तैयार नहीं है। पिछले दिनों सांसद गए भी थे, जब और इस महीने में, इसी महीने में खबर आई थी कि जल्द शुरू हो सकता है सुपर स्पेशलिटी अस्पताल। और ये तीन नवंबर की अखबार की खबर थी कि प्राचार्य डॉक्टर के एन मिश्रा ने अस्पताल के भवन का निरीक्षण किया था और उन्होंने रंग रोगन करने को कहा था। तो ये रंग रोगन की वजह से ही रुका हुआ है क्या काम? तो ये समझ में नहीं आ रहा कि आखिर काम कहाँ रुका हुआ है और मुख्यमंत्री जी को प्रत्यय अमृत ने बता दिया कि तैयार है, हो जाएगा। तो मुख्यमंत्री जी ने कहा हाँ हाँ हो जाएगा हो जाएगा। आँख बंद करके अधिकारियों पर इस तरह से विश्वास कर लेना, अधिकारियों को से न सवाल जवाब करना, ये मुख्यमंत्री ने क्या बिल्कुल अधिकारियों के भरोसे छोड़ दिया है सारी परियोजनाओं को कि अधिकारी जो बता रहे हैं वही समझ के उन्होंने पत्रकार को बता दिया। अब पत्रकार भी जो सवाल कर रहे हैं तो वहाँ पर ये क्रॉस चेक, चलिए अगर कोई और मुख्यमंत्री होता तो कहते कहते चलिए देखते हैं आपका सुपर स्पेशलिटी अस्पताल क्या है, पर कितना बना है। फटकार लगाते कि ये क्यों नहीं तैयार हुआ, ये क्यों नहीं तैयार हुआ। अगर ये मुख्यमंत्री अगर इस तरह से एक्टिव होते तो दबाव बनता है अधिकारियों पर। तो सवाल जवाब करने के बजाय जो जो अधिकारी ने बता दिया तैयार है सर, तैयार है सर, और उस पर मुख्यमंत्री ने कह दिया कि हाँ हाँ तैयार है, तैयार है, वो हो ही जाएगा, हो जाएगा। तो ये हो ही जाएगा कब हो, कब से सुन रहे, कब से होगा, ये अब तक तो हो जाना चाहिए। और ये समस्या क्या है, उस समस्या को जाकर अगर नहीं समझ में आ रहा है तो देखना चाहिए, ग्राउंड पर जाके देखना चाहिए। तो अधिकारी ने बता दिया तैयार है, कब होगा, हो ही जाएगा, तो कब होगा, क्या होगा, कुछ पता नहीं, बता दिया बस चले गए। ये स्थिति बतला रही है कि परियोजनाओं का हश्र किस तरह से उन्होंने अधिकारियों पर छोड़ दिया। और बात सवाल जवाब होगा तो फिर हो गया हो गया करके वहाँ पर कुछ लोग होते हैं वहाँ पर कि हो गया हो गया, चलिए चलिए आगे बढ़िए। पत्रकारों को जिस तरह से धकिया देते हैं उस तरह से, क्योंकि सवाल जवाब ज़्यादा ना हो, क्वेश्चन ना हो, और अगर क्वेश्चन ज़्यादा होगा तो मुख्यमंत्री कहीं पूछ न ले। लेकिन मुख्यमंत्री पूछते नहीं हैं, वो अधिकारियों पर आँख, दो आठ दस अधिकारी हैं उनके इर्द गिर्द, उस पर आंख बंद करके यकीन रख करते हैं और सारा चीज़ छोड़ रखा है। तभी तो आज के के पाठक जो है स्वास्थ्य शिक्षा विभाग के, वो उनको जगह जगह घूम करके देखना पड़ा है। खुद स्वास्थ्य कभी शिक्षा मंत्री या मुख्यमंत्री कभी कोई स्कूल नहीं जाते, कहीं देखते नहीं क्या कहाँ गड़बड़ी है क्या है, लेकिन वो अधिकारियों के ऊपर छोड़ दिया है उन्होंने। तो ये स्थिति बतला रही है कि अधिकारी जिस तरह से चला रहे हैं, चला रहे हैं, चल रहा है। 2016-17 से सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक बन रहा है तो बन रहा है, उसको देखने वाला नहीं है। ये नया नया सर्जिकल ब्लॉक और ये शिलान्यास हो गया, अब ये भी तय समय सीमा पर बनेगा नहीं बनेगा वो वो अभी देखने वाली बात होगी। तो खाना पकाना चल रहा है सब, जो हिसाब किताब अपना राम राज्य चल रहा है। और ये मुख्यमंत्री सिर्फ शिलान्यास करने के लिए आते हैं, शिलान्यास कर दिया, फिर चले गए, या कभी फीता काट के उद्घाटन करना हुआ तो कर दिया। ये देखने की फुर्सत नहीं है कि समय पर परियोजना पूरी हो रही है या नहीं, कहाँ गड़बड़ी हो रही है, अधिकारी उनको आ, कहीं गलत सूचना तो नहीं दे रहे हैं। अधिकारियों को क्रॉस चेक करना चाहिए, ग्राउंड पर जाके देखना चाहिए, वो सारी चीज़ें नहीं देख रहे हैं। तो स्वास्थ्य विभाग का बेड़ा प्रत्यय अमृत गर्क कर रहे हैं या अच्छा कर रहे हैं? क्योंकि यही सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक की बात करें तो पटना में 2019 में तैयार हो गया, सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक का उद्घाटन कर दिया मुख्यमंत्री ने। और यही सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक भागलपुर में बनना था, दरभंगा में बनना था और कई जगह बनना था, वो अब तक नहीं चालू हुआ। तो इतनी सारी, उसमें केंद्र सरकार की का भी फंड है उसके अंदर। तो ये सारी चीज़ें देखने, देखेगा कौन? सूबे का मुखिया ही तो देखेगा। और सूबे का मुखिया अगर अधिकारियों पर छोड़ देगा तो अधिकारी ऐसे ही समझा देंगे, हो गया सर, तैयार है सर। तो तैयार है तो सर तो उद्घाटन क्यों नहीं हुआ? इसी टाइम उद्घाटन हो जाना चाहिए था, लेकिन उद्घाटन नहीं हुआ। और यह भी नहीं बताया कि समस्या कहाँ है, समस्या यहाँ है, इतना समय लगेगा। बताइए, जवाबदेह बनाइए अधिकारियों को। और जवाबदेह नहीं बनाएंगे आप तो अधिकारी मनमानी करेंगे। और उन्हें अगर उन, उन उन्होंने डिले किया किसी परियोजना को या उसमें गलती है अगर, तो उसमें सज़ा होती है, सस्पेंड होते हैं, उन पर सैलरी रोकी जाती है, उनका ट्रांसफ़र किया जाता है, कुछ नहीं होता। अभी एक सुल्तानगंज में एक पुल गिरा था, उसमें कोई कार्रवाई नहीं हुई, इन्हीं के अंडर में था, ये पथ निर्माण भी देखते हैं। तो स्थिति बतला रही है कि अधिकारियों पर कोई कार्रवाई नहीं करते अपने चहेते अधिकारियों पर, उन्हें खुली छूट दे रखी है कि आप जैसे चाहें वैसे काम कीजिए, और अधिकारी जैसा समझा देते हैं वो समझ लेते हैं। तो जवाबदेह और जिम्मेदार अधिकारियों को कौन बनाएगा? मुख्यमंत्री बनाएंगे। अधिक नहीं तो अधिकारी निरंकुश हो जाएगा और वो इसी तरह से आपको समझा देगा। और जो भी इस तरह की योजनाएं स्वास्थ्य से संबंधित या सड़क से संबंधित योजनाएं हैं उसमें गड़बड़ियां होती रहेंगी, परियोजना डिले होती रहेगी, खाना पकाना चलता रहेगा। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे। अब देखते रहिए दरभंगा रॉक्स। शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।